सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पर। तो दोस्तों आपका खास शो शुरू हो चुका है जिसमें हम लोग सिक्स मंथ current affair के वो खबर पढ़ते हैं, चुनिंदा गुलदस्ते, यानी कि पूरे बाग में से वो चुनिंदा गुलदस्ते जो आपके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, उन current affairs को हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं। दोस्तों best 206 month current affair में ये क्लास डेली आपकी पाँच बजे होती है शाम को, डेली शाम को पाँच बजे ये क्लास होती है दोस्तों। इसमें जनवरी और फरवरी हम शुरू कर रहे हैं और तीन बजे दोस्तों ऐप पर फ्री Special Class होती है अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, जिसमें नवंबर और दिसंबर आज से हमने शुरू कर लिया है। यानी अब ESIC का जो एग्जाम चार दिन बाद है उसके लिए रैपिड फायर हम लोग जो है चलेंगे ताबड़तोड़ तरीके से। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये हम लोग के लिए निर्णायक होगा दोस्तों। तो ये क्लासेस आपको दोनों घंटे की लेनी है, दोनों क्लासेस लेनी है, एक भी क्लास छोड़नी नहीं है, ठीक है। ऐप पर दोस्तों यहाँ पर ये जो क्लास हो रही है इसका मैं जीए बाई पीयूष सर पे टेलीग्राम पे लिंक भेज देता हूँ, सारे लेक्चर्स का लिंक भेज देता हूँ। प्लस सब्सक्रिप्शन वालों के लिए साढ़े सात बजे फाइनेंशियल current affair क्लास होती है, क्योंकि फाइनेंशियल टर्म्स से ही जो है दोस्तों इंश्योरेंस के टर्म्स हो या बैंकिंग के टर्म्स हो लेटेस्ट पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों पीएसआर टेन पे इस समय आज जो है आप लोगों के लिए बीस परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है बारह तारीख से चौदह तारीख के बीच में। तो दोस्तों इसका फायदा उठाने का एकदम आज मौका है, और अगर और डिस्काउंट चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं जीए बाई पीयूष सर पे, ठीक है। क्लियर है। राधे राधे, गुड इवनिंग सभी लोगों को नमस्कार। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको ये सारे बैचेस मिल जाते हैं, इन सारे टीचरों के इंडिविजुअल बैचेस भी मिल जाते हैं, ठीक है। ये सारे बैचेस भी मिल जाते हैं, इन सारे टीचरों के इंडिविजुअल बैचेस भी मिल जाते हैं। RBI ASSISTANT के लिए मेरा बैच चल रहा है दोस्तों, जो कि आपका साढ़े सात बजे जिसमें मेरी क्लास होती है। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको सारे बैचेस के अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाते हैं, चाहे वो स्ट्रक्चर्ड कोर्स हो हर एग्जाम का, चाहे वो इंडिविजुअल लाइव क्लासेस हो, इंटरेक्टिव क्लासेस हो, quiz by poll, PDF, test, सब कुछ मिल जाता है। स्टडी मटेरियल आपको अलग से कुछ नहीं करने की जरूरत है। सौ टीचर हैं, जो भी आएंगे वो सब ऐड होते चले जाएंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन आपने लिया था तो सुमित सर नहीं थे, सुमित सर मैथ वाले अब ज्वाइन कर लिया अनअकैडमी, उनके भी बैचेस आपको मिल गए, अलग से आपको कुछ नहीं खर्च करना पड़ा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में दोस्तों आपको प्रायोरिटीज मिल जाती हैं, प्राथमिकताएं मिल जाती हैं। डाउट आप आइकॉनिक वाले का पहले सॉल्व होता है, Ask a Doubt फैसिलिटी है अनअकैडमी ऐप पर। अनअकैडमी ऐप पर रेज हैंड फैसिलिटी भी है, जिसमें कि आप अपने टीचर से बात कर सकते हैं क्लास के दौरान कोई डाउट आने पर। दोस्तों उसमें भी आइकॉनिक वाले को प्रायोरिटी मिलती है, ठीक है, समझ में आ गई, प्राथमिकता मिलती है।
आज आइकोनिक वाले एक जो है कि सज्जन से बात भी हुई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उन्होंने पूछा था, उस चक्कर मेरा पेन टूट गया था, लेकिन वो मैंने फिर बना लिया। बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जरूरी क्वेश्चन पूछा था, आ, मतलब बहुत ही जरूरी था वो क्वेश्चन। तो दोस्तों चौ और उसको मैंने कॉल करके मतलब हम लोगों ने जवाब सवाल किया आपस में, बहुत टफ क्वेश्चन था दोस्तों। 24 महीने का सब्सक्रिप्शन जो है आपको मिलता है तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ, अठहत्तर सौ रुपये में, और P S R ten code use करने पर आपको दस रुपये से भी कम की कॉस्टिंग मिल जाती है। इस समय दस परसेंट नहीं ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है P S R ten code पर। पी एस आर टेन कोड पर दोस्तों आप जो है ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट पाओगे, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट। तो दोस्तों तीन सौ नब्बे रुपये पर मंथ जो आइकोनिक का है वो भी जो है आपको बहुत ही सस्ती दर पे मिल जाएगा आइकोनिक का भी, क्योंकि इस समय डिस्काउंट है, इस समय डिस्काउंट है ट्वेंटी परसेंट का। न्यू गोल्स भी बहुत सारे अनअकैडमी पर ऐड हुए हैं, यानी कि अब इंश्योरेंस एग्जाम का एक अलग वर्टिकल होगा, कोर्ट्स का अलग वर्टिकल होगा, स्टेनोग्राफर एग्जाम का अलग होगा, कन्नड़ तमिल तेलुगु के एग्जामिनेशन के भी अलग जो होंगे। ठीक है, क्लियर है, समझ गए <coughs> दोस्तों। यहाँ पे देखिए तो 26 मार्च सैटरडे को बैंक एग्जाम पे एक आपका स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है, एक ssc पे दो बजे हो रहा है और एक रेलवे पे शाम को पाँच बजे हो रहा है। तो दोस्तों इस एग्जामिनेशन में भी आप फायदा जो है उठा सकते हैं, स्कॉलरशिप जीतने का मौका मिलता है। ठीक है, समझ गए, समझ गए। तो दोस्तों अनअकैडमी व्लादिमीर पुतिन कह रहे सर आप लोग कितने टीचर हो जो इस चैनल को चलाते हो? पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग कितने पुतिन हो जो एक रसिया को चला रहे हो, कितने पुतिन हो तुम लोग, पहले ये बताओ फिर हम बताएंगे। तो दोस्तों जो है अगर बात करें कुछ इनअप्रोप्रिएट लगे तो रिपोर्ट भी कर सकते हैं दोस्तों। बैंक एग्जाम पर आप मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से फॉलो एजुकेटर का ऑप्शन होगा, वहां से भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का लिंक होगा, वहां से टेलीग्राम पर जुड़ के लिंक पा सकते हैं। मेरे लेक्चर का जो तीन बजे डेली होती है, और इसके बाद आपके यहाँ लाइव चैट में भी फॉलो एजुकेटर का ऑप्शन होगा। ठीक है, क्लियर है, समझ गए। तो दोस्तों पीयूष सिंह को जब आप फॉलो करते हैं तो आपके सामने जो है ऐसा यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे बैंक एग्जाम है, यहाँ सी ऑल करेंगे तो यहाँ पे देखिए six month financial current affair का कोर्स मिल जाएगा, general awareness ESIC के इंश्योरेंस टर्म्स वाली क्लास मिल जाएगी, बैंकिंग अवेयरनेस की बैंकिंग टर्म्स वाली आपको कोर्स यहाँ पे मिल जाएगी। ठीक है, इसके बाद दोस्तों जो है यहाँ पे स्पेशल क्लास, जो फ्री स्पेशल क्लास होती है, जब मुझे फॉलो करेंगे सबसे आखिरी में मिलेगा। यहाँ पे सी ऑल करेंगे दोस्तों तो फाइनेंशियल अवेयरनेस करेंगे तो मेरी बैंकिंग की सारी फ्री क्लास यहाँ पे मिल जाएगी। जीए बाई पीयूष सर पे मैं इसका लिंक भी भेज दूंगा, और करंट अफेयर जब क्लिक करेंगे तो सारी करंट अफेयर की क्लास आ जाएगी। अब शुरू कर सकते हैं हम लोग।
ठीक है, समझ गए, ओके। जय ने कहा कि सर कब खिलाओगे? जब तुम अपनी माँ की किचन के हाथ का खाना खिलाओगे, मदर किचन, तब हम खिलाएंगे। ठीक है, समझ गए। चलो अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं आज का शो। हाल ही में किस सीएसआईआर संगठन के 75वें प्लेटिनम जुबली समारोह को चिन्हित करने के लिए एक विशेष डाक टिकट जारी किया गया था? दोस्तों सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी तो आज़ादी की भी मनाई जा रही है। 12 मार्च पिछले साल शुरू हुई थी, जिस दिन दांडी मार्च यात्रा की जो है 1930 में वहीं से साबरमती आश्रम से अहमदाबाद से शुरू की गई थी, तभी से आज़ादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत हुई। 12 मार्च अभी परसों भी बीता है, जब अहमदाबाद में मोदी जी ने खेल महाकुंभ की शुरुआत की, उसी अहमदाबाद में जहां पिछले साल उन्होंने आज़ादी के अमृत महोत्सव सेम डे 12 मार्च को अहमदाबाद पिछली बार भी थे, दांडी मार्च की वर्षगांठ मना रहे थे, इस बार भी मना रहे थे। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। तो दोस्तों 75 साल जो है पूरे हुए हैं सीएसआईआर संगठन के किस पार्ट के? तो दोस्तों national physical library laboratory, national physical laboratory जो कि दोस्तों नई दिल्ली में है, इसके 75 साल पूरे होने पर डाक टिकट जारी किया गया था। दोस्तों अगर आप देखा जाए तो पिछले साल जो है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के 75 साल पूरे हुए थे। जब आ, उसके 75 साल पूरे हुए थे आ, तो हमने जो है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्वाइन जारी किया था। और यूनाइटेड नेशन के जब 24 अक्टूबर को 75 साल पूरे हुए थे 1945 में वो भी आई थी, तो एक डाक टिकट जारी किया था। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन 16 अक्टूबर को आई थी, वो 24 अक्टूबर को आई थी, दोनों 1945 में ही आई थी। ठीक है, समझ गए। चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों 4 जनवरी 1947 को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र जवाहरलाल नेहरू जो पहले प्रधानमंत्री थे, उन्होंने इसके फाउंडेशन को रखा था। ओके, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों हाल ही में केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह नितिन गडकरी में लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे का आधारशिला रख रहे हैं। इस एक्सप्रेसवे का निर्माण किस नई टेक्निक से किया जाएगा? इस नई टेक्निक से क्या किया जाए? दोस्तों ये बुलडोजर बाबा का राज्य है, जहां पे बुलडोजर से एक्सप्रेसवे इतने बनाए गए कि दोस्तों इसको एक्सप्रेसवे स्टेट भी कहा जाने लगा। यहाँ पे Ganga expressway, Purvanchal expressway, Yamuna expressway, बहुत सारे एक्सप्रेसवे की जो है बात रखी जा रही है। लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे की भी बात की जा रही है, जिसको एक नई टेक्नोलॉजी से डेवलप किया जाएगा, जिसका नाम है three D A M G technology. तो दोस्तों नितिन गडकरी जी एमएसएमई मिनिस्टर हैं और राजनाथ सिंह, इन दोनों लोगों में खूब पटती भी है। इन दोनों लोगों ने ही नेशनल हाईवे 925 राजस्थान में ये पहला भारत का इमरजेंसी लैंडिंग फील्ड बनाया था। भारत का पहला इमरजेंसी लैंडिंग फील्ड भी बनाया था दोस्तों, अगर आपको याद होगा। ठीक है, समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। ओके भैया, सिलेक्शन इलेक्शन के लिए टेंशन मत लिया करो, ठीक है। जहां तुम्हारा होगा सिलेक्शन होना होगा वो वहां पे होगा, तुम्हें एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बयालीस सौ करोड़ रुपए इसकी कॉस्टिंग आएगी दोस्तों। सिक्स लेन का ये तिरसठ किलोमीटर का एक्सप्रेसवे होगा। दोस्तों chief of defence staff helicopter दुर्घटना की विस्तृत जांच रिपोर्ट किसकी देखरेख में तैयार की गई? तो दोस्तों एम आई सेवेंटीन वी फाइव से जो है दुर्घटनाग्रस्त हुई थी रशिया का हेलीकॉप्टर, तमिलनाडु के कुन्नूर में दोस्तों दुर्घटनाग्रस्त हुई थी। भारत के पहले सीडीएस बिपिन सिंह रावत जी के जो है समेत चौदह लोगों की डेथ दोस्तों हो गई थी हेलीकॉप्टर में जल के। मानवेंद्र सिंह जी दोस्तों इसकी जो है देख रेख कर रहे हैं, इसकी जो जांच कर रहे हैं, जिन्होंने ये बताया कि मौसम की खराबी की वजह से बादलों में जाने जाने की वजह से नहीं दिखाई देने की वजह से जाके ये पहाड़ और पेड़ों से टकरा गए इनका हेलीकॉप्टर। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही अगर हम लोग बात करें तो विपिन सिंह रावत जी के नाम से यूपी के मैनपुरी में एक स्कूल का नाम रखा गया है और अरुणाचल प्रदेश में एक हॉल का जो है उद्घाटन वहाँ के गवर्नर ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा ने किया है। ठीक है, बात करें दोस्तों प्रधानमंत्री के चूक के लिए भी एक पैनल बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिसकी अध्यक्षता इंदु मल्होत्रा कर रही हैं। दोस्तों शाओमी का आपने नाम सुना होगा, मोबाइल भी यूज करते होंगे, रेडमी, एमआई, इन सब का। दोस्तों इन्होंने सीमा शुल्क की चोरी की है, कस्टम ड्यूटी की चोरी की है। चाइना की दोस्तों ये कंपनी है, इसने कितने रुपए की जो है चोरी की है? करीब छह सौ तिरपन करोड़ रुपए की दोस्तों इन्होंने चोरी की है। सोचिए, खतरनाक तरीके से इन्होंने चोरी की है। पांच जनवरी को बिजली मंत्रालय ने अपने प्रमुख कार्यक्रम उजाला कार्यक्रम के तहत एलईडी बल्बों के वितरण और बिक्री के सात साल पूरे किए। यानी पांच जनवरी दो हज़ार जो है ये पंद्रह को आई थी। ठीक है, उजाला का फुल फॉर्म है उन्नत Jyoti by affordable LED for all. अभी तक देश भर में इन्होंने कितने एलईडी डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं, कितने एलईडी दोस्तों डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं? दस रुपए में दोस्तों ये जो है बल्ब बांटे जाते हैं। अभी ग्राम उजाला योजना की शुरुआत आरा बिहार से की गई थी, जहां से आर के सिंह जी मिनिस्टर हैं, जो पावर मिनिस्टर हैं। तो दोस्तों 36.78 करोड़ या करीब करीब सैंतीस करोड़ एलईडी बल्ब जो है वितरित किए गए। दोस्तों अड़तालीस सौ करोड़ यूनिट की जो बिजली बचाई जा रही है, उन्नीस हजार एक सौ दस करोड़ रुपए सालाना जो है मनी सेव की जा रही है। पावर डिमांड में दोस्तों जो रिडक्शन आया है वो नौ हज़ार पाँच सौ।
मेगावाट पर एनम का आया है। और 3.87 मिलियन टन जो है एनुअली दोस्तों क्या हुआ है, जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन है कार्बन डाइऑक्साइड का कम हुआ है। तो ये उजाला योजना का फायदा है दोस्तों। 91% बिजली बचाई जाती है। उजाला का फुल फॉर्म है Unnat Jyoti by affordable LED for all. 91% कैसे? जो 100 वाट का बल्ब पुराना वाला रोशनी देता था वो 9 वाट की एलईडी दे देती है, वो 9 वाट की एलईडी दे देती है दोस्तों। एक साल की रिप्लेसमेंट वारंटी भी है। EESL कंपनी दोस्तों ये जो है सरकार के साथ मिलके इस पे काम भी कर रही है, ठीक है। तो सत्तर रुपए का जो 9 वाट का एलईडी है दोस्तों ये सबके लिए अवेलेबल है, सबके लिए अवेलेबल है। जो पहले जिसकी कीमत 200 से 250 रुपए हुआ करती थी, 200 से 250 रुपए जिसकी कीमत हुआ करती थी। दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक ने नियामक आवश्यकताओं का अनुपालन न करने के लिए Muthoot vehicle and asset finance और एको इंडिया फाइनेंशियल सर्विसेज के सर्टिफिकेशन को रद्द कर दिया है। सीओए को 31 दिसंबर 2021 को आरबीआई द्वारा किस अधिनियम के तहत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए रद्द किया गया? तो दोस्तों यहाँ पे payment and settlement system act 2007 के तहत इसका जो है सर्टिफिकेशन रद्द किया गया है मुथूट व्हीकल का और दोस्तों एको इंडिया का, इन दोनों का जो है सर्टिफिकेट रद्द कर दिया गया है। ओके, क्लियर है। इसी तरीके से दोस्तों आपको ये यहाँ पे पता चल रहा है कि एनबीएफसी पे भी, पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स पर भी आरबीआई का शिकंजा होता है और आरबीआई उसका भी लाइसेंस रद्द कर देता है, ठीक है। इसी पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम एक्ट के तहत दोस्तों एनपीसीआई की शुरुआत हुई। इसी के तहत एनपीसीआई की सारे सर्विसेज चलती हैं, चाहे वो यूपीआई 123 पे हो, चाहे वो ई रूपी हो, चाहे वो यूपीआई हो, चाहे वो आईएमपीएस हो, चाहे वो एईपीएस हो। इसके लिए payment and settlement system department भी बनाया गया है आरबीआई के द्वारा, जिसके पहले हेड अजय कुमार चौधरी बने हैं। Payment and settlement system act 2007 में आया था, जिसके तहत 2008 में एनपीसीआई की स्थापना की गई थी आरबीआई और आईबीए की मदद से, जिसके हेड है दिलीप आसबे। और एनपीसीआई के दो सब्सिडियरीज हैं, एनआईपीएल जो एनपीसीआई इंटरनेशनल है और एक है दोस्तों एनबीबीएल जो एनपीसीआई भारत बिल पे है। एनबीबीएल के हेड नुपुर चतुर्वेदी हैं और रितेश चौहान एनपीसीआई इंटरनेशनल के हेड है, जो यूपीआई और रुपए को पूरी दुनिया भर में लॉन्च कर रहे हैं। दोस्तों United Nation counter terrorism committee के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? United Nation counter terrorism committee की अध्यक्षता पहले तो इंडिया को दी गई, अब इंडिया को दी गई है तो इंडिया के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशन में वो टी एस तिरुमूर्ति हैं, तो इन्हीं को ये काम दिया गया है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के हेड हैं Abdulla Shahid, United Nation bureaucracy के हेड है नागराज नायडू।
दोस्तों यूनाइटेड नेशन 24 अक्टूबर 1945 को आया था, न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर है। और दोस्तों इसमें 193 कंट्रीज मेंबर हैं, ठीक है, 193 कंट्रीज मेंबर हैं। आखिरी मेंबर साउथ सूडान है, दक्षिणी सूडान दोस्तों आखिरी मेंबर है, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। यूनाइटेड नेशन में इक्यावन देशों ने मिलकर साइन किया था, पोलैंड ने इस पे साइन नहीं किया था जब इसकी शुरुआत हुई थी। आज सफर बढ़ते बढ़ते एक सौ तिरानवे हो गया। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन ममता बियॉन्ड 2021 नामक नई पुस्तक के लेखक है? ममता बनर्जी जो है नेशनल नेता हो गई बंगाल में जीत के बाद। तो दोस्तों यहाँ पे जो है जयंत घोषाल जो है ममता बियॉन्ड 2021 नामक नई पुस्तक के लेखक हैं। ऐसे ही रतन टाटा के ऊपर एक बुक आई है उनकी बायोग्राफी पर, जो कि थॉमस मैथ्यू ने लिखी है। दोस्तों किसने लिखी है? थॉमस मैथ्यू ने लिखी है। दोस्तों ममता बनर्जी ने अभी जो है शत्रुघ्न सिन्हा को आसनसोल सीट से जो है टिकट दिया है, वहां पे लोकसभा उपचुनाव होने वाला है। शत्रुघ्न सिन्हा भाजपा के बाद कांग्रेस में गए, अटल जी के सरकार में मंत्री भी हुआ करते थे और अब ये जो है तृणमूल कांग्रेस में चले गए हैं। गोवा में भी तृणमूल कांग्रेस ने खाता खोल के राष्ट्रीय पार्टी होने का खिताब जो है जारी किया है। ममता बनर्जी टाइम्स के 100 इन्फ्लुएंशियल लोगों में है, अदार पूनावाला और मोदी के बाद तीसरी भारतीय वही है। दोस्तों रिलायंस रिटेल ने अभी डुंजो एक डिलीवरी कंपनी है आ, उसके साथ टाई अप किया है और उसको जो है 25.8% की हिस्सेदारी दोस्तों ली है रिलायंस रिटेल ने डुंजो में करीब 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर के खर्चे पर। ठीक है, क्लियर है। डुंजो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, कबीर विश्वास इसके हेड है। वैसे रिलायंस ने दोस्तों अभी एडवर्ब कंपनी का भी खरीदा था जो कि रोबोटिक कंपनी थी नोएडा की, और एक दोस्तों न्यूयॉर्क में एक मंदारिन होटल को भी खरीदा था रिलायंस इंडस्ट्रीज ने, जो जिनके सीएमडी है मुकेश अंबानी है, मुंबई हेडक्वार्टर है। जियो यूपीआई ऑटो पे पर लॉन्च होने वाला दोस्तों पहला टेलीकॉम कंपनी हो गया। यूपीआई ऑटो पे किसे कहते हैं दोस्तों? तो जो ऑटोमेटिक आपके पास मैसेज आ जाएगा कि भैया अगला जो है बिल का पेमेंट कर दीजिए, बस आप ओटीपी यूपीआई का डालेंगे, ऑटोमेटिक बिल का पेमेंट हो जाएगा। यूपीआई ऑटो पे से नेटफ्लिक्स और अमेजॉन चलते हैं। यूपीआई ऑटो पे पर अब टेलीकॉम कंपनी जियो भी आ गया है दोस्तों। जियो दुनिया का टॉप फाइव ब्रांड में गिनती रखता है और जियो में दोस्तों कोरोना के समय में बहुत सारे निवेशकों ने निवेश किया था, माइक्रोसॉफ्ट ने और गूगल ने, फेसबुक ने, बहुत सारी कंपनियों ने, फेसबुक, गूगल, सऊदी अरब की कंपनियां ने, सऊदी अरब की सरकार ने, यूएई की सरकार ने निवेश किया था। जियो पेमेंट बैंक की बात करें तो दोस्तों इसमें एसबीआई का 30 परसेंट शेयर है, 30 परसेंट शेयर है दोस्तों एसबीआई का, रिलायंस इंडस्ट्री का जो है शेयर है 70 परसेंट। ओके तो दोस्तों आंसर होगा जियो। ओके, यूपीआई ऑटो पे या कोई भी रिकरिंग पेमेंट जो ऑटोमेटिक जो है ऑनलाइन पेमेंट है दोस्तों, जो हर महीने जो है आपके अकाउंट से कट जाता है, चाहे एलआईसी की पॉलिसी हो, ईएमआई हो या म्यूचुअल फंड के पेमेंट हो, एसआईपी प्लान हो, तो दोस्तों उसकी जो है लिमिट ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू जो ऑटो पे होता है उसकी लिमिट पाँच हज़ार रुपये मैक्सिमम तय की गई है। पाँच हज़ार रुपये मैक्सिमम तय की गई है दोस्तों। पता मज़ा आ रहा है कि नहीं तुम लोग को, पहले ये बताओ। मज़ा आ रहा है तो भैया लाइक बढ़ा देना संख्या, इससे मुझे पता चल जाएगा कि तुम लोग को मज़ा आ रहा है और तुम लोग के एग्जाम में फ़ायदा होगा कि नहीं होगा। ये बात बताओ जितनी भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मैं जो लिख के लाता हूँ वो एग्जाम में आता है, लेकिन जो मैं मुंह से एक्स्ट्रा बताता हूँ वो डेफिनेटली एग्जाम में आता है, क्योंकि वो चीज़ें मेरे अनुभव के आधार पे आती हैं कि इससे रिलेटेड तो ये बात थी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछी जा सकती है। मज़ा आ रहा है कि नहीं? बहुत बढ़िया। तो नैन्सी, श्रुतिका, शिव कुमार, अवधेश, बसंत, अनमोल, स्मृति रंजन, अवधेश, सबने कहा भैया बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत बढ़िया। ऑन जो रिकरिंग पेमेंट है अनमोल, उसका जो है अनिमेश करे सर थोड़ा एनर्जिक दिखाओ। एनर्जिक का नाच नाच के दिखाएं का बे हैं? सब कह रहे सर आपकी बात ही अलग है, क्या बात है। एनर्जेटिक में कैसे चक्कर के पढ़ा है तुमको, हैं? इतना जान दिए खस्सी जीव संग जाए खवैया के सवादे ना आए, हैं? तो दोस्तों यहाँ पे ये बात याद रखिएगा, ठीक है। हाल ही में खबरों में रहा इबोनिया, एक इबोनिया लिटरेचर मिला है दोस्तों, जो रामायण का एक ऐसा ही संस्करण है जो देश में पाया जाता है, ठीक है। Ibonia which was seen in the news recently is a similar version of Ramayana found in which country. तो दोस्तों जो है ये इबोनिया जो है मेडागास्कर में, मेडागास्कर देश में एक ऐसा संस्करण पाया गया है जो रामायण की तरह है, जो दोस्तों जो है रामायण की तरह है, ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल, जो रिकरिंग पेमेंट है ऑनलाइन पेमेंट वो पाँच हज़ार रुपये जो है, वो जो है पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, क्लियर है, समझ गए, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे रामायण ऑफ मेडागास्कर भी कहा जा रहा है, क्योंकि इसमें भी जो है सीता जी और राम जी की तरह कैरेक्टर हैं, है ना, जो कि पूरा का पूरा हमारे रामायण से मैथ खाता। वैसे भी हमारा राम जी की रामलीला जो है आपके वियतनाम में होती है, आपके कंबोडिया में होती है, इंडोनेशिया में होती है। थाईलैंड की खून रामलीला तो यूनेस्को में, मुखौटे वाली रामलीला यूनेस्को में दर्ज है। खुश रहिए भैया राकेश थारोल जी, हम एकदम आपको साष्टांग प्रमाण प्रणाम करें, हम झुकते नहीं है, हम फ्लावर नहीं है, फायर है, हम झुकते नहीं, लेकिन आपके आगे झुक रहे हैं, प्लीज कमेंट मत करिए, हम एकदम पूरा साष्टांग प्रणाम कर रहे हैं आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है मेडागास्कर में ही मिशन सागर के तहत हमने उसको मदद पहुंचाया था। पांच आइलैंड नेशन को मिशन सागर के तहत कोरोना के समय हमने मदद पहुंचाया था। मेडागास्कर, मॉरिशस और मालदीव और सेशल्स और कॉमरोस, सेशल्स और कॉमरोस, समझ गए। चलिए तो दोस्तों सीरियम द्वारा the on time performance review airlines and airport शीर्षक से जारी रिपोर्ट के अनुसार किस एयरपोर्ट को बड़े हवाई अड्डों की कैटेगरी के तहत विश्व में टॉप एट स्थान दिया गया? टॉप टेन में आने वाला ये पहला इंडियन एयरपोर्ट है, पहला इंडियन एयरपोर्ट है। तो दोस्तों इसका नाम है चेन्नई एयरपोर्ट। क्या नाम है? चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। बात समझ में आ गई। तो दोस्तों यहां पे ये भी याद रखेंगे, ओके। अभी दोस्तों आज छह एयरपोर्ट को अवार्ड मिला है। आज सुबह मैंने साढ़े पांच बजे let's crack bank exam पे मैंने पढ़ाया। साढ़े पांच बजे की क्लास आज सवा दस बजे हुई थी, क्योंकि भैया जो की देने वाले हैं स्ट्रीम की, जो कि जिससे यूट्यूब लाइव होता है, वो हमें देने वाला कोई था ही नहीं, है कि नहीं। तो दोस्तों जिसकी वजह से अब सुबह कोई उठता भी नहीं है, मैं सबको फ़ोन करता हूँ तो, तो ये जो है प्रॉब्लम हो गई थी, ठीक है। तो दोस्तों आज छह एयरपोर्ट को अवार्ड दिया गया था, आपने देखा वो सेशन, है ना। दोस्तों central institute of classical Tamil ये किस शहर में स्थित है? Central institute of classical Tamil दोस्तों ये जो है चेन्नई में स्थित है। कहाँ स्थित है? चेन्नई में स्थित है, समझ गए। और ये क्यों न्यूज में है भैया? क्योंकि प्रधानमंत्री जी गए थे तमिलनाडु में, ग्यारह मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया वहां पे, और साथ ही central institute of classical Tamil का किया। इसी तरीके से ये गए थे जब यूपी, तो यूपी में भी बहुत सारे मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया था, करीब नौ। राजस्थान गए थे, वहां भी बहुत सारे मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया। इनका एम है कि हर जिले में मेडिकल कॉलेज बना दिया जाए, जिससे हमारे जो डॉक्टरी पढ़ने वाले बच्चे उनको यूक्रेन न जाना पड़े, उनको रशिया न जाना पड़े। लेकिन खाली यही करने से नहीं होगा, आपको फीस भी कम करनी होगी, क्योंकि यहाँ पे जो अस्सी लाख लगता है वहां बीस ही लाख में हो जाता है, इसलिए ना बच्चा यूक्रेन जा रहा है, है कि नहीं।
तो दोस्तों जो है हर जिले में मेडिकल कॉलेज बनाने का संकल्प है मोदी जी का, उस पर ये लगे हुए हैं। आपको याद हो तो जयपुर में इन्होंने सीपेट का भी उद्घाटन किया था जयपुर में, Central Institute of Petroleum Energy and Technology का। समझ गए, क्लियर है? एवरी स्टेट में नहीं, एवरी जो है वहां पे जिले में, एवरी डिस्ट्रिक्ट में। दोस्तों तमिलनाडु की जो कैपिटल है वो चेन्नई है। दोस्तों चेन्नई सेंट्रल जो आ, स्टेशन है वो अभी सोलर पावर से इनेबल किया गया। स्टालिन जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने अभी अपनी एक बुक लिखी है वन अमंग यू, जिसको कि देश के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता राहुल गांधी जी ने जो है इनॉग्रेट किया था। दोस्तों आर एन रवि जो हैं ये गवर्नर हैं तमिलनाडु के। स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना दोस्तों यहाँ चलती है, ई मुनेत्रम वेब पोर्टल यहाँ चलता है, हेल्थ केयर आपके द्वार योजना यहाँ चलती है, इल्लम थेड़ी कलवी घर पे शिक्षा दोस्तों ये यहाँ चलती है। कपड़े की थैलियों के यूज को बढ़ावा देने के लिए मिंदम मंजपई योजना उन्होंने शुरू की है। डेनमार्क ने यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार में आइलैंड है, गल्फ ऑफ मन्नार राम सेतु के बगल में भारत श्रीलंका के बीच में खाड़ी है, मन्नार की खाड़ी, नेशनल पार्क भी है जलीय जीवों का। यहाँ पे जो है समुद्री गायों का संरक्षण केंद्र भी खुला गया है, डुगोंग कंजर्वेशन सेंटर, यहाँ पे एनर्जी आइलैंड भी बनाया गया है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे जो है डिफेंस कॉरिडोर बनाया गया है, डिफेंस कॉरिडोर यूपी में है और यहाँ पे है। फोर्ड ने यहाँ पे अपना फैक्ट्री बंद किया दोस्तों। ओला ने यहाँ पे फैक्ट्री अपनी दुनिया की सबसे बड़ी स्कूटर फैक्ट्री शुरू की है। टाटा ने अपनी मोबाइल की फैक्ट्री शुरू की है। यहाँ पे कुजंगल, जय भीम और असुरन जैसी मूवी है दोस्तों जो तमिल लैंग्वेज में है। ठीक है, समझ गए। उसके बाद दोस्तों यहाँ के कन्याकुमारी लौंग को, काडंगी साड़ी को, पंचामृत प्रसाद को, इरोद हल्दी को, डिंडीगुल ताले को, काडंगी साड़ी को, करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग को यहाँ पे जीआई टैग मिला है। भारत का पहला डिजिटल फूड म्यूजियम भी दोस्तों यहीं पे शुरू हुआ है। भारत का पहला डिजिटल यूज जो है ये यहीं पे शुरू हुआ है। ठीक है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने एमएसएमई की लिस्टिंग के लिए तमिलनाडु में ही टाई अप किया है। तमिलनाडु ने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के साथ टाई अप किया है। ठीक है, समझ में आ गया। कुजंगल मूवी को इंटरनेशनल लेवल पे किस मूवी के नाम से जाना जाता है जिसको बहुत सारे अवार्ड मिले हैं इंटरनेशनली? कुजंगल मूवी को बहुत सारे अवार्ड मिले हैं, बताइए।
कुजंगल मूवी को इंटरनेशनल लेवल पे किस नाम से जाना जाता है? तेलंगाना कहाँ से आ गया? तमिलनाडु पढ़ रहे हो तो डोंट बी कंफ्यूज, तमिलनाडु पढ़ रहे हो तो तमिलनाडु की बात करो, ये बोलो कि तमिलनाडु के जो कांचीपुरम मंदिर है वो टेंटेटिव लिस्ट में जारी हुए हैं यूनेस्को के, है कि नहीं। तमिलनाडु जो है मुद्रा योजना में टॉप किया, फॉरेन टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने में टॉप पे रहा है। पेबल्स नाम है, बिल्कुल सही। तो दोस्तों ये जीआई टैग है, कन्याकुमारी क्लोव को मिला है, वेल्लो काट, कांटेदार बैंगन को मिला है, कडलई मिठाई को मिला है, काडंगी साड़ी को मिला है, पलानी मंदिर के पंचामृत प्रसाद को मिला है, विलाचेरी मिट्टी के खिलौने, थ्याम पट्टी नक्काशी, ईरोड हल्दी, डिंडीगुल लॉक, तो ये सबको दोस्तों जीआई टैग मिला है तमिलनाडु को, ठीक है। कर्नाटक सरकार ने मैंगलोर में कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल स्थापित करने के लिए किस देश के एलएनजी गठबंधन के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों मैंगलोर में कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल जो है स्थापित किया गया सिंगापुर की मदद से। दोस्तों किसकी मदद से? सिंगापुर। सिंगापुर का कर्नाटक में कुछ ज्यादा ही ध्यान रहता है। सिंगापुर से सबसे ज्यादा एफडीआई आता है और जाता कर्नाटक में ही है। कर्नाटक का जो बेंगलोर स्टेशन है दोस्तों, बेंगलोर जो है वो ईज ऑफ लिविंग में भी सबसे टॉप पर है, सबसे जो है आपका आ, टॉप पर है। बात समझ में आ रही है? बेंगलोर जो है हाईएस्ट ग्रोविंग जो है fastest growing Silicon Valley technology centre भी है, ठीक है, क्लियर है। और दोस्तों यहाँ जन स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है और fin care small finance bank का हेडक्वार्टर है। यहाँ पे केनरा बैंक का हेडक्वार्टर है, यहाँ इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, है ना। यहाँ पे टेस्ला ने भी अपना ऑफिस खोला है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? समझ गए दोस्तों। बसवराज बोम्मई यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, थावरचंद गहलोत यहाँ के गवर्नर हैं। एनिमल वॉरफेयर वॉर रूम यहाँ पे शुरू किया गया। अवलोकन सॉफ्टवेयर, नगरोत्थान योजना, स्पंदन योजना, बुनकर सम्मान योजना, जन सेवक योजना, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम दोस्तों जैन यूनिवर्सिटी में होगा, यही होगा। अगले साल का खेलो इंडिया गेम भी यहाँ पे होगा दोस्तों। कैंपेगौड़ा एयरपोर्ट यहाँ का एयरपोर्ट है दोस्तों, जिसको कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड मिला है, वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड मिला है। बेंगलोर सिटी रेलवे स्टेशन यहाँ पे है, जो स्वतंत्रता संग्राम सेन, सेनानी सांगोली रयन्ना के नाम पर बनाया गया है, जहाँ एक्वाटिक टनल वाला पहला वो रेलवे स्टेशन था।
ई रूपी लॉन्च करने वाला, ई रूपी के थ्रू स्कॉलरशिप बांटने वाला पहला राज्य कर्नाटक है। नई शिक्षा नीति जो के कस्तूरी रंगन साहब ने बनाई है, जो 1986 की शिक्षा नीति एजुकेशन पॉलिसी को रिप्लेस करती है, वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने वाला पहला राज्य कर्नाटक है। भारत का पहला ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव इसने शुरू किया, मेंटल हेल्थ केयर, डॉक्टरों को ट्रेंड करने के लिए मेंटल हेल्थ केयर में। ये पहला स्टेट है जिसने एक परसेंट आरक्षण ट्रांसजेंडर लोगों को दिया है, ट्रांसजेंडर लोगों को दिया है दोस्तों अपनी नौकरी में। क्लियर है, याद रहेगा। इनोवेशन इंडेक्स में इसने टॉप किया है कर्नाटका ने, वेरी गुड। शिमला दस लाख से कम की आबादी में है, बिल्कुल सही कहा अनमोल। तमिलनाडु के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को टीन टू टू अवार्ड मिला, very good. Basant Pilibhit tiger reserve को भी मिला है। अवधेश करें सर आप गुस्सा मत हो, कॉफी पी लो। मैं क्यों गुस्सा होऊंगा जी, बिल्कुल दिव्या सही कहा, सत्यमंगलम बहुत अच्छा। तो दोस्तों जो है जीआई टैग भी मैं दे दूंगा आप लोग को। जीआई टैग तो मैंने पढ़ाया है कई बार स्टेट वाइज, पीडीएफ आज मैं तुम लोग को जीए बाई पीयूष टेलीग्राम पे जीआई टैग का दे दूंगा। खुश, जीआई टैग का एक पी जो है पीडीएफ जो है मैं दे दूंगा, डोंट वरी। विश्व का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज 15 जनवरी को लोंगेवाला में सेना दिवस मनाने के लिए प्रदर्शित किया गया था। कहाँ पे? 15 जनवरी को दोस्तों आर्मी डे मनाते हैं, जिस दिन भारत के पहले भारत पहले फर्स्ट भारतीय कमांडर इन चीफ की नियुक्ति हुई थी करियप्पा साहब की, 15 जनवरी को। और 14 जनवरी को रिटायर हुए थे, तो वो हम लोग उस दिन वेटरन डे मनाते हैं। ठीक है, आर्मी डे दोस्तों हम लोग 15 जनवरी को मनाते हैं। राष्ट्रीय खादी ध्वज की जो दोस्तों थ्री टू टू अनुपात है, किसी भी जो है फ्लैग का थ्री टू टू अनुपात ही होता है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो है 225 मीटर की इसकी जो है लंबाई है और 150 मीटर की दोस्तों इसकी चौड़ाई है। 150 मीटर की क्या है इसकी चौड़ाई है। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों जैसलमेर में, जैसलमेर में लोंगेवाला पोस्ट है, जहां पे बॉर्डर पिक्चर आपने देखा था कि हमारे जो 120 जवानों ने कैसे 1971 की जंग में इन्हें रोने रोके रखा था, इनके टैंक की धज्जियां उड़ा दी थी दोस्तों। वहां पर उसी लोंगेवाला पोस्ट में, उसी रेगिस्तान में जहां पे युद्ध लड़ा गया था दोस्तों, वहां पे जो है ये सबसे बड़ा खादी तिरंगा जो है पहनाया गया, फहराया गया। दोस्तों ये तिरंगा सबसे पहले जो है 2 अक्टूबर को लद्दाख में फहराया गया था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों ये तिरंगा इक्कीस आठ अक्टूबर को, 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे के दिन हिंडन एयरबेस पे फहराया गया था। उसके बाद दोस्तों ये तिरंगा 21 अक्टूबर को जब 100 करोड़ वैक्सीन लगा था तो ये रेड फोर्ट पे फहराया गया था दिल्ली में। दोस्तों इसके बाद ये तिरंगा 4 दिसंबर को, 4 दिसंबर दोस्तों 4 दिसंबर को जब नेवी डे मनाते हैं तो ये मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया पे फहराया गया था। बात समझ में आ रही है। और फिर ये पांचवी बार आर्मी डे के दिन लोंगेवाला पोस्ट पे फहराया गया, ठीक है, क्लियर है, ओके। 16 जनवरी को दोस्तों इसी के ठीक एक दिन बाद आ, हमारे कोरोना वैक्सीन लगने के एक साल कंप्लीट हुआ। पहला कोरोना वैक्सीन एम दिल्ली के एम्स दिल्ली के जो है सफाई कर्मी मनीष कुमार को फहराया गया, मतलब लगाया गया था, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। इसके बाद हम लोग बात करते हैं, पांचवा सार्वजनिक प्रदर्शन था ये। अगर हम बात करें इस आ, की तो 225 फीट का दोस्तों ये जो तिरंगा था, एक डेढ़ सौ फीट जो है चौड़ा था। ये जैसलमेर मिलिट्री स्टेशन में साउदर्न कमांड ने इसको अनवेल किया था, ठीक है दोस्तों। हाथ से बने हुए इस खादी कॉटन में 4500 मीटर का जो है कपड़ा से बुना गया है दोस्तों। हिंदी में पढ़ते हैं, 4500 मीटर हाथ से काटे, हाथ से बने हुए खादी कॉटन बंटिंग का इस्तेमाल किया गया है, जो दोस्तों 33,750 स्क्वायर फीट के क्षेत्र को कवर करता है। तो ध्वज में जो अशोक चक्र का जो डायमीटर है वो 30 फीट का है। इसका वजन जो है करीब डेढ़ डेढ़ टन का है दोस्तों, डेढ़ टन का इसको जो है किया गया, ठीक है। तो 2 अक्टूबर को सबसे पहले लेह में जो है इसका अनावरण किया गया था एमएसएमई मिनिस्ट्री के जो है ही खादी वाला सारा काम देखते हैं, तो खादी से बना हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों, किस कंपनी ने केन्या में, वो केन्या दोस्तों जो दान में सबसे आगे रहता है, वही केन्या दोस्तों जिसकी नैरोबी में यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर है यूएनईपी का, जिसने मोदी जी को अवार्ड दिया था, champion of the earth award, Cochin airport का अवार्ड दिया था और विद्युत मोहन को अवार्ड दिया था। उसी केन्या में अफ्रीका की पहली PPP mode, public private partnership mode परियोजना को डेवलप करने के लिए अफ्रीका 50 के साथ एक एमओयू पर सिग्नेचर किया गया है। किस कंपनी के द्वारा? तो किस कंपनी के द्वारा किया गया? पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन के द्वारा किया गया। ठीक है, ओके। चलो, पावर ग्रिड से याद आया, एक कंपनी थी जो ग्यारहवीं महारत्न कंपनी बनी थी, जो एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया था। ग्यारहवीं महारत्न कंपनी कौन बनी थी? एग्जाम में पूछा गया था, मैंने पढ़ाया था उसी हफ्ते। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन उस कंपनी का नाम था, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है दोस्तों? Commerce and industry minister Piyush Goyal ji के आंकड़ों के अनुसार भारत ने किस महीने हाईएस्ट मंथली एक्सपोर्ट किया है? किस महीने हाईएस्ट मंथली एक्सपोर्ट किया है? तो दोस्तों दिसंबर में हाईएस्ट मंथली एक्सपोर्ट किया है, दिसंबर में। दिसंबर इज द राइट आंसर. और दोस्तों कितना किया है? तो 37.29 बिलियन का मंथली एक्सपोर्ट का रिकॉर्ड आंकड़ा अभी जो है भारत ने छुआ है, एक महीने का हाईएस्ट एक्सपोर्ट। दोस्तों अगर बात करें कि जीएसटी का हाईएस्ट जो है किस महीने में रहा है, तो जनवरी में रहा है दोस्तों, जनवरी 2022 में, जो करीब करीब एक लाख चौरासी हजार, एक लाख चालीस हजार नौ सौ छियासी के करीब था, यानी करीब करीब एक, एक लाख इकतालीस हजार मान सकते हैं आप। दोस्तों अगर बात करें कि फॉरेक्स में हमने हाईएस्ट कब जो है अचीव किया था, तो फॉरेक्स हम लोगों ने सितंबर में अचीव किया था 2021 को, जब हमने दोस्तों आ, क्या कहते हैं छह सौ बयालीस बिलियन यूएस डॉलर का जो है हम लोगों ने दोस्तों विदेशी मुद्रा भंडार को टच किया था। बात समझ में आ गई, क्लियर समझ में आ गई। पहले हम लोग जीएसटी का पढ़ते थे, जीएसटी का क्या पढ़ते थे हम लोग? पहले अप्रैल पढ़ते थे, अब हम लोग जनवरी 2022 पढ़ रहे हैं। ओके, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर जो है हमारे ये पीयूष गोयल जी हैं, और ये जो है अभी जो 2023 में जी ट्वेंटी होने वाला है उसके शेरपा भी हैं। 2023 में दोस्तों हमारे यहाँ जी ट्वेंटी होने वाला है, उसके शेरपा भी हैं, उसके शेरपा भी हैं। सब एक एक नंबर मैं तुम लोग को देते चला जा रहा हूं। बाप रे बाप, कितना नंबर लोगे यार तुम लोग।
नवंबर दिसंबर दोस्तों तीन बजे ऐप पर होता है, उसका जीए बाई पीयूष सर टेलीग्राम पे मैं लिंक भेज देता हूं, वहां से आप लोग ज्वाइन कर लिया करो। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है कि नहीं? हाँ, मेरी पेन ठीक हो गई भैया। यहाँ पे वो जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था, जिसकी वजह से मैं, मैं पेन तोड़ बैठा था। वो फांसी की सजा के बाद जैसे जज पेन नहीं तोड़ देते हैं, वैसे वो सवाल पूछने के लिए जो मैंने इतना कॉल का व्यवस्था किया, वो सवाल सुनने के बाद मेरी पेन ऑटोमेटिक टूट गई। दोस्तों निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे तीन साल की अवधि के लिए एग्रीटेशन एजेंसी, कुछ लोग पूछते हैं एग्रीटेशन एजेंसी किसे कहते हैं सर? ये मान्यता देने वाली एजेंसी को कहते हैं, मान्यता को कहते हैं एग्रीडिटेशन, अप्रूवल। मैं जैसे कि कई जो है कॉलेज होते हैं ना कि जो इस यूनिवर्सिटी के द्वारा मान्यता प्राप्त है, तो वो उसकी एग्रीटेशन एजेंसी है। तो दोस्तों तीन साल की अवधि के लिए एग्रीडेशन एजेंसी स्थापित करने के लिए सेबी से किसको मंजूरी मिल गई है? तो दोस्तों सेबी से मंजूरी मिली है सीडीएसएल को। सीडीएसएल से दोस्तों याद आया, सीडीएसएल ने 60 मिलियन यानी 6 करोड़ डीमेट अकाउंट खोल के दुनिया की सबसे बड़ी जो है डीमेट अकाउंट रजिस्ट्रेशन का जो है डिपॉजिटरी बन गई है। सीडीएसएल 6 करोड़ डीमेट अकाउंट रजिस्टर्ड करके दोस्तों बन गई। ठीक है, समझ गए? ओके, समझ गए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। सीडीएसएल के अलावा अगर हम लोग बात करें तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भी दुनिया के टॉप फाइव बड़े जो है शेयर बाजारों में गिनती हो गई है उसकी टर्नओवर वाइज। अगर देखा जाए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है दुनिया का सबसे बड़ा डेरिवेटिव मार्केट बन गया है, डेरिवेटिव मार्केट बन गया है, समझ गए। चलो बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों एक सीडीएसएल है जो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड है, जो कि हमारे शेयर के जो डॉक्यूमेंट्स को जो है कि वो रजिस्टर्ड करता है, डीमेट अकाउंट को जो है वो करता है डिपॉजिटरी। एक एनएसडीएल है, एनएसडीएल के हेड जो है पद्मजा चुंदरू बनी है, वो नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड है, वो एनएससी का है, ये बीएससी का है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक ने लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की। आपको पता है कि 12 नवंबर को तीन लोकपाल को मर्ज करके इंटीग्रेटेड लोकपाल बनाया गया था। इंटीग्रेटेड लोकपाल तीन साल के लिए अपॉइंट होंगे दोस्तों, जो आरबीआई द्वारा अपॉइंट किए जाएंगे। इसके लिए one triple four eight toll free number भी दिया गया है दोस्तों। जो सीआरपीसी सेंटर जो है चंडीगढ़ में जाके फोन लगेगा, ये सीआरपीसी सेंटर में आप मेल भी कर सकते हैं, पोस्ट भी कर सकते हैं। चंडीगढ़ में सीआरपीसी सेंटर है दोस्तों, आरबीआई के ऑफिस में फोर्थ फ्लोर पे। दोस्तों यहाँ पे कितनी शिकायतें आई हैं एक साल के अंदर और कितने परसेंट शिकायतों की वृद्धि हुई है। दोस्तों बैंकिंग लोकपाल पहले अलग था, एनबीएफसी का लोकपाल अलग था और डिजिटल पेमेंट यानी कि गूगल पे, फोन पे पे कोई आपके साथ चीटिंग हुई है तो फ्लिपकार्ट, अमेजॉन पे, तो उसका लोकपाल अलग था। अब सब लोकपाल एक कर दिया गया है, जिसको सीएमएस पोर्टल rb.org.in पे जाके आप जो है वहां से भी कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों वृद्धि कितनी हुई है कंप्लेन में, तो दोस्तों कंप्लेन में बाईस दशमलव दो सात परसेंट की वृद्धि हुई है और तीन लाख तीन हजार एक सौ सात जो है इस बार जो है कंप्लेन लोकपाल ने सुनी है। लोकपाल में दोस्तों आपको जो है कंप्लेन करने के एक महीने के बाद अगर बैंक नहीं कोई रिप्लाई नहीं करता तो आप बैंकिंग लोकपाल में केस कर सकते हैं और बैंकिंग लोकपाल जो डिसीजन देता है वो अवार्ड कहलाता है। एक साल के अंदर आपको कंप्लेन करना होता है दोस्तों, एक साल के पुराने मैटर नहीं सुनता है लोकपाल। यानी कि लोकपाल आपने बैंक में कंप्लेन किया, तीस दिन वेट किया, बैंक ने जब कुछ नहीं किया तो आप लोकपाल में जा सकते हैं। यानी एक साल तीस दिन का आपको टोटल समय मिलता है। लेकिन अगर अवार्ड से आप नाखुश हैं तो आप डिप्टी गवर्नर को अपील करेंगे, यानी highest appellate authority deputy governor है। केस कितने तक का भी लोकपाल सुन सकता है, लेकिन मुआवजा खाली बीस लाख तक का दे सकता है। बीस लाख से ऊपर के मुआवजे के लिए फिर डिप्टी गवर्नर देखेगा। एक लाख रुपया मेंटल हैरेसमेंट, फिजिकल हैरेसमेंट और जो है अपने जो है खर्चों के लिए अलग से भी आप मांग सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है, क्लियर है? लोकपाल स्कीम जो है समझ में आ रही है, वेरी गुड। तो दोस्तों बैंकिंग लोकपाल जो है section 35 A of banking regulation act के तहत 1995 में आई थी, 2006 में उसका अमेंडमेंट हुआ था, 2018 में आपकी एनबीएफसी आई और 2019 में जो आपकी ये आई थी। ठीक है, समझ गए, क्लियर है। सीडीएसएल के हेड नेहल बोहरा है, ये बसंत बता रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आईआरडीए के हेड दे, देवाशीष पांडा है, ये भी हमें बसंत नहीं बताया था, समझ रहे हैं। बसंत ही नियुक्ति में अंदर से इन्वॉल्व रहते हैं पूरे देश भर में। दोस्तों निम्नलिखित में से किस बैंक ने पूरे भारत में एमएसएमई के लिए 50 लाख रुपए तक की ऋण स्वीकृति को आसान बनाने के लिए एक ऑनलाइन लोन देने वाले मंच को लॉन्च किया है? एक दोस्तों ऑनलाइन लेंडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, तो दोस्तों ये फेडरल बैंक ने लॉन्च किया है। ठीक है, Federal Bank your perfect banking partner, Aluva Kochi Kerala में इसका हेडक्वार्टर है। और दोस्तों जो है फेडरल बैंक जो है इसके हेड है श्याम श्रीनिवासन। इनको पिछली बार banker of the year award मिला था, लेकिन इस बार का banker of the year award दोस्तों वो किसको मिला है? वो संदीप बख्शी को मिला है, जो आईसीआईसीआई बैंक के हेड है, जो आईसीआईसीआई बैंक के हेड है। दोस्तों निम्नलिखित में से किस म्यूचुअल फंड का नाम बदल के white oak capital mutual fund रख दिया गया है? किस म्यूचुअल फंड का नाम बदल के व्हाइट ओक म्यूचुअल फंड रख दिया गया? यस म्यूचुअल फंड का नाम बदल के व्हाइट ओक रख दिया गया। ऐसे ही दोस्तों रिलायंस म्यूचुअल फंड का नाम जब बदल के निपॉन हो गया था तो पूछा गया था कि निपॉन जो है म्यूचुअल फंड कंपनी कहाँ की कंपनी है, निपॉन कंपनी कहाँ की कंपनी है, ठीक है। तो दोस्तों आपको बताना है कि व्हाइट ऑक कंपनी कहाँ की कंपनी है, ठीक है। दोस्तों ऐसे ही Max Bupa health insurance Niva Bupa हो गया है, ठीक है, क्लियर है। मैक्स बूपा जो है वो नीवा बूपा हो गया है, बात समझ में आ गई, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों जनवरी 2022 में क्रिकेट के खेल के प्रति उनकी सेवाओं के लिए निम्नलिखित में से किसने विंडसर कैसल में Duke of Cambridge Prince William से नाइटहुड प्राप्त किया है? दोस्तों जो ब्रिटिश राजपरिवार है जो है दोस्तों वो नाइटहुड की उपाधि देती है। नाइटहुड की उपाधि हमारे गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को भी मिला था, अभी लुइस हैमिल्टन को भी मिला था, जो ब्रिटिश की राजशाही परिवार है। ये प्रिंस विलियम्स है दोस्तों, इन्होंने नाइटहुड की उपाधि किसको दी है दोस्तों? इन्होंने नाइटहुड की उपाधि सर क्लाइव लॉयड को दी है, जो वेस्ट इंडीज के बहुत खतरनाक कैप्टन थे दोस्तों। टॉप फाइव जो है बेस्ट कैप्टनों में ये जो है आते हैं, ठीक है। सर कभी कभी मेरा नाम भी ले लिया करो, तुम्हारा नाम तो सत्य है, राम नाम सत्य है भाई साहब, इससे ये नाम नहीं आखिरी में लिया जाता है, मरने के बाद, समझ रहे हैं। और राम नाम से जो है मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। हमको अभी रहना है यहाँ, भटकना है पृथ्वी पर, अभी हमको मोक्ष नहीं चाहिए, समझ रहे हो, समझ रहे हो कि नहीं, राम है कि नहीं। तो दोस्तों क्लाइव लॉयड को मिला यहाँ पे, और लुइस हैमिल्टन जिन्होंने 100 रेस जीते थे उन्हें भी जो है जीआई टैग मिला था। दोस्तों कौन सा देश ब्रह्मोस शोर आधारित क्रूज मिसाइल सिस्टम को तीन सौ चौहत्तर दशमलव नौ नाइन सिक्स मिलियन में खरीदने का ऑर्डर देने वाला पहला देश बन गया है? दोस्तों which country has become the first foreign country to place an order for the purchase of BrahMos? दोस्तों ब्रह्मोस इंडिया और रशिया मिलकर बनाते हैं, ब्रह्मपुत्र और मास्कोवा नदी के नाम पे है। ब्रह्मोस कंपनी के हेड है अतुल दिनकर राणे, अतुल दिनकर राणे। और दोस्तों इन्होंने जो है ब्रह्मोस को जो है अभी सुखोई से परीक्षण किया, आईएनएस विशाखापट्टनम से किया था, आईएनएस चेन्नई से भी शायद किया था, समझ गए।
क्लियर है? तो दोस्तों यहाँ पे Philippines Philippines Manila peso, Philippines Manila peso में ऑर्डर भी कर दिया है ब्रह्मोस के लिए। ऐसे ही आकाश प्राइम मिसाइल एक्सपोर्ट होने वाला पहला जो है वो मिसाइल था जिसे भारत डायनेमिक लिमिटेड हैदराबाद ने बनाया था। ठीक है, क्लियर है। अभी आईएनएस विशाखापट्टनम के अलावा किस आईएनएस पर ब्रह्मोस का जो है परीक्षण हुआ था? सुखोई से भी ब्रह्मोस के नए वाले वर्जन का जो है परीक्षण किया गया। अब्दुल कलाम द्वीप से भी परीक्षण किया गया, यानी जेट प्लेन से परीक्षण करके देख लिया गया, समुद्र से समुद्र पे परीक्षण करके देख लिया गया, शिप से करके देख लिया गया और दोस्तों जमीन से भी करके देख लिया गया। आईएनएस चेन्नई बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। दोस्तों इसरो ने गगनयान मिशन के लिए क्रायोजेनिक इंजन का योग्यता परीक्षण सफलतापूर्वक कर लिया है। भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान किस ईयर में लॉन्च किया जाएगा? गगनयान में तीस तीस अंतरिक्ष यात्री, तीन अंतरिक्ष यात्री जाएंगे दोस्तों। जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना 2022 में आज़ादी की प्लेटिनम जुबली पे होने वाला था, वैसे गगनयान भी होने वाला था 2022 में, लेकिन नहीं हो पाया। ये 2023 में शिफ्ट हो गया है। 2023 में ही NASA ISRO synthetic aperture radar का भी जो है दोस्तों डेडलाइन है, और वैसे ही प्रधानमंत्री आवास योजना को भी 2022 से 2024 तक बढ़ा दिया गया है। ठीक है, समझ गए, क्लियर है दोस्तों। गगनयान में पहले क्रूलेस जो है अभियान होगा जिसमें एक रोबोट भेजा जाएगा, उसका नाम व्योम मित्र रखा गया है। उस रोबोट का नाम व्योम मित्र रखा गया। गगनयान मिशन के लिए दोस्तों अभी तमिलनाडु में महेंद्रगिरी में प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स भी बनाया गया है, प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स भी बनाया गया है दोस्तों। ठीक है, इन अंतरिक्ष यात्रियों को रशिया ट्रेन कर रहा है। कौन ट्रेन कर रहा है? रशिया ट्रेन कर रहा है। बहुत सारे देश हमारी मदद कर रहे हैं। ठीक है, चंद्रयान टू के समय रशिया हमसे नाराज था, हम अमेरिका से नजदीकी बढ़ा लिए थे, फिर चंद्रयान टू में मदद नहीं किया था, इस बार कर रहा है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए। तो भैया अगर क्वेश्चन गलत हो रहे हैं और जनवरी आपका कंप्लीट नहीं है तो इसीलिए तो मैं करा रहा हूं, मैं कुछ भी कहां छोड़ रहा हूं। फरवरी हमने ऐप पे कर लिया, जनवरी यहां कर लेंगे, जनवरी के बाद यहां फरवरी शुरू करेंगे, अब नवंबर दिसंबर ऐप पे चल रहा है। तो अपने चार दिन तो हम लोग के लिए बड़े क्रूशियल होने वाले हैं। अगले चार दिन में तो सब निपटा देंगे। जनवरी कंप्लीट हो गया है समझ लो, जनवरी अब दो क्लास होगी, उसके बाद फरवरी मारेंगे रैपिड फायर। वैसे तो फरवरी हमने किया ही हुआ है। कल से देखो, कल से अपनी क्लास सुनो ऐप पर, ऐप पर अपनी क्लास एक बजे कल मैं नया क्लास शुरू कर रहा हूं।
स्पेशल क्लास फ्री क्लास है, जैसे तीन बजे वाला है, तीन बजे वाले में नवंबर दिसंबर और यहाँ पे मार्च, मार्च में पंद्रह मार्च तक का मैं एक से पंद्रह मार्च तक का करा दे रहा हूँ, ताकि उन्नीस मार्च से पहले जो एग्जाम है उनको फायदा हो जाए। तो इस बार का मार्च मंथली करंट अफेयर में एक तारीख को, अच्छा मैं क्लास की संख्या बढ़ा दिया हूँ ताकि आप लोग का जल्दी जल्दी कवर हो जाए। तो अब, अब मैं तीन घंटा पढ़ा रहा हूँ, तुम एक घंटा पढ़ो तुम्हारा घाटा, इसमें मेरा कुछ नहीं जाता। तो अगर मैं तीन घंटा पढ़ा रहा हूँ, तीन घंटा पढ़ना पड़ेगा, एक बजे, तीन बजे, पाँच बजे, ठीक है। एक बजे मार्च चलेगा, नवंबर दिसंबर तीन बजे, और यहाँ जनवरी फरवरी, जनवरी कंप्लीट ही हो जाएगा, फरवरी शुरू कर दूंगा मैं उसके बाद। बात समझ में आ गई, क्लियर है? चलो इसके बाद साढ़े सात बजे, साढ़े सात बजे प्लस सब्सक्रिप्शन वाले छोड़ना मत, क्योंकि यहाँ फिनेंशियल करंट अफेयर चलेगा, क्योंकि फिनेंशियल करंट अफेयर से फिनेंशियल टर्म्स ले लेके मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो एकदम चीजों को लेके चलेंगे, अगले चार दिन में पूरा हो जाएगा, एकदम टेंशन मत लो। चार दिन में हम लोग ESIC को कवर कर देंगे, एकदम टेंशन नहीं लो, ओके। सीजीएल कर के लिए भी राम जी हम बिल्कुल करेंगे, राम भाई बिल्कुल करेंगे। बस ये सीजीएल के लिए भी चल ही रहा है, आरबीआई के लिए भी चल रहा है, लेकिन फोकस अपना ESIC है कि हम लोग चार दिन में ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर लें, चार दिन में ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने के लिए, ठीक है। सर जो मिसाइल पाकिस्तान में गिरा उसका क्या नाम? वो तो गलत, उसका नाम है गलती, गलती से गिरा। अवधेश कह रहे हैं ब्रह्मोस नाम है। चलो okay, bye bye, take care. साढ़े सात बजे मिलते हैं ऐप पर फटाफट। कल सुबह साढ़े पाँच बजे लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे सबसे पहले सबसे ज़्यादा करंट अफेयर, इससे पहले इससे ज़्यादा करंट अफेयर कोई दे तो मत देखना मेरा शो। और जो है फालतू समय बर्बादी यहाँ नहीं होती है, खाली करंट अफेयर चालीस चालीस करंट अफेयर पढ़ते हैं हम लोग। Bye bye, okay bye.